Hello and welcome to SGR Education. SGR Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Naveen Sakh. Paper 1 के कुछ नए एग्जाम टॉपिक्स हैं जो कि हम कवर करने वाले हैं, जिसमें पहला टॉपिक रहेगा Concept Attainment Model। इसके बाद आपको दो वीडियोस और मिलेंगे, वो भी अच्छे से कर लीजिएगा, जिसमें इंक्वायरी बेस्ड मॉडल मैंने आप लोगों को करवाया है और एक मास्टरी मॉडल जो है, मास्टरी लर्निंग मॉडल करवाया है जो ब्लूम ने दिया था। तो ये तीनों मॉडल्स जो है वो इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2022-23 के एग्जाम में काफ़ी रिपीट हुए हैं। फिर उसके बाद दो वीडियोस और आएंगे जो कि इंडक्टिव लर्निंग स्ट्रैटेजीज का क्वेश्चन बहुत आता है आजकल, तो उसको कवर किया है एक टॉपिक को, और inductive versus deductive teaching strategies को कवर किया है और उसके तहत आने वाले एग्जाम्पल्स को कवर किया है। तो ये पांचों वीडियोज़ में जो पांच कॉन्सेप्ट्स हैं उन्हें अच्छे से करिएगा। आपको पता होगा कि अभी कल तक 30 अप्रैल तक जो है 25% आपकी फ़ीस कम हो सकती है अगर आप Unacademy में Plus Subscription ले लेते हैं और प्लस के प्लेटफॉर्म पे आके पढ़ाई करते हैं, जहां पे आपको test series, notes, classes, live classes, quizzes और बाकी सब कुछ मिल जाता है और सभी Educator से आप पढ़ सकते हो। Unacademy में कोड है SGRYT, क्योंकि आपको अभी मिल रहे हैं 6 महीने एक्स्ट्रा और 25% डिस्काउंट। ये मेरा कोड है, आप यूज़ करिएगा। इससे आप लोगों को प्लस के Subscription में कॉमर्स Paper 1 की रोज़ क्लासेस मिलेंगी, किसी भी टीचर से आप पढ़ सकते हैं और जैसे कि मैंने बताया लाइव टेस्ट, क्विजेज, नोट्स और बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। तो देखिए, बात करते हैं कॉन्सेप्ट के बारे में कि Concept Attainment Model जो है टीचिंग का, ये Jerome Bruner ने बनाया था और ये एक इंडक्टिव टीचिंग मेथड है। अब आप सबको पता है कि इंडक्टिव टीचिंग मेथड की प्रोसेस क्या होगी कि चीज़ें स्पेसिफिक ऑब्जर्वेशन से शुरू होती हैं और फिर जनरलाइजेशन पे जो है वो ख़त्म होती है। तो हम हमेशा इसे ये समझते आए हैं कि भाई जितनी भी चीज़ें जो जनरलाइजेशन या थ्योरी पे ख़त्म होती है, स्पेसिफिक ऑब्जर्वेशन से स्टार्ट होके वहाँ पे लर्नर को ही खुद आइडेंटिफाई करना पड़ता है एट्रीब्यूट्स को इन डेटा सेट, और फिर उसके बाद वो उसे अपने कैरेक्टरिस्टिक्स या बाकी चीज़ों के साथ जोड़ता है। तो ब्रूनर एक साइकोलॉजिस्ट थे और उन्होंने इस बारे में काफ़ी कुछ जो है वो पढ़ा था और उसके बाद अपनी जो किताब थी स्टडी ऑफ थिंकिंग में लिखा भी था कि हम सोचते कैसे हैं, the way we think. और 1956 में ये पब्लिश हुई थी उसके को ऑथर्स के साथ, और फिर उन्होंने इसमें प्रोसेस ऑफ Concept Attainment की बात की थी, जिसमें कि लर्नर जो है वो बेटर परफॉर्म करेगा, उनका कहना था, अगर उसको आप अपनी कंक्लूजन्स पे खुद आने देंगे। और यही रिसर्च करने का भी तरीका होता है। तो इंडक्टिव टीचिंग मेथड्स में इसे पॉपुलर स्ट्रैटेजी माना जाता है जो कि Jerome Bruner ने दी थी। Concept Attainment Model जो है, देखिए ब्रूनर डिस्कवरी लर्निंग के प्रोपोनेंट थे, वो इसको आगे बढ़ाना चाहते थे और हमेशा से जो है उनका ये मानना था कि लर्नर्स बेहतर तभी करते हैं जब वो इन्फॉर्मेशन को खुद से डिस्कवर करते हैं एक्सप्लोरेशन के थ्रू, और इसे हम कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग का भी बोल देते हैं।
और ब्रूनर का जो ये Concept Attainment Model था वो इसी का एक हिस्सा था, जिसमें कि इन्फॉर्मेशन कैसे बच्चों को मिलेगी और फिर वो इससे कैसे सीखेंगे। तो देखो, आपको एक आइडिया जो है वो मिलने के लिए मैं आपको इसका एक एग्जांपल देता हूँ कि एक टीचर ना, अ, ये बताना चाहता है कि कौन से लैंड एनिमल्स हैं और कौन से एक्वेटिक एनिमल्स हैं, और फिर वो क्या करता है कि एक पिक्चर दिखाता है क्लाउन फिश की क्लास को और कहता है कि this is an example of जो आप स्टडी करेंगे विद एन येस एग्जाम्पल कि हाँ ये वाले ल-, जो है एक्वेटिक हैं। और फिर टीचर जो है उन्हें पिक्चर दिखाता है एक चीता की, जो कि ऑब्वियसली एक एग्जाम्पल होता है जो उनको नहीं पढ़ना है। तो वहाँ पे वो पढ़ाना चाह रहा है फिलहाल एक्वेटिक एनिमल्स और उसके बीच का डिफरेंस, तो एक्वेटिक में वो येस कहेंगे। फिर उसके बाद वो शो करता है डॉल्फिन, अब ऑब्वियसली वो येस का एग्जाम्पल है। फिर इसके बाद वो प्रॉक्यूपिन कहता है, तो वो ऑब्वियसली एक नो का एग्जाम्पल है। और ये प्रोसेस चलती रहती है कि लर्नर जो पढ़ाना है वो पहचानेगा और जो नहीं पढ़ाना है वो ऑब्वियसली नहीं पहचानेगा। तो इस फेज के दौरान टीचर जो है वो कई ऐसी इन्फॉर्मेशन को शेयर करता रहता है जो रेलिवेंट होती है, और टीचर जो है वो फिर नेम करता है कॉन्सेप्ट को कि वो क्या सीख रहे हैं और फर्दर उसको फिर एक्सप्लेन करता है। तो येस नो से शुरुआत हुई, उसके बाद फर्दर जो है कॉन्सेप्ट बताया, क्यों रेलिवेंट है ये बताया और उसको एक्सप्लेन करना चालू किया। यही बेसिकली इंडक्टिव प्रोसेस या डिस्कवरी लर्निंग का एक तरीका है। और इसी में जब कॉन्सेप्ट अटेनमेंट की बात आती है तो टीचर को हमेशा एक फैसिलिटेटर का रोल निभाना होता है, जो कि इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करो और उसके बाद प्रॉम्प्ट करो कि लर्नर खुद से सीखे उसके अंदर। और ब्रूनर का जो कॉन्सेप्ट अटेनमेंट है ये यंग बच्चों के लिए बहुत फायदेमंद रहता है और ओल्डर लोगों के भी रहता है, लेकिन ये ऑब्वियसली लैंग्वेज, मैथमेटिक्स और केमिस्ट्री जैसी जो चीज़ें हैं अ, उनमें भी बहुत काम आता है। और इसीलिए यहाँ पे हम जब इसके फ़ायदे पढ़ते हैं तो सबसे बढ़िया चीज़ क्या है कि एक समय पे हम ये कहते थे कि भाई टीचर तो वो फाउंटेन ऑफ नॉलेज है जिससे नॉलेज बरसेगी और आपको बस जाके नोट टेकिंग करनी है, इकट्ठी करनी है नॉलेज। तो आज के ज़माने में ऐसा नहीं है, लर्निंग का ये पैराडाइम शिफ्ट हुआ है और ये बिलीफ जो पहले थी वो आज के समय पे स्टैंड नहीं करती है। इसीलिए हम देखते हैं कि हर तरह की इंडक्टिव टीचिंग की तरह स्टूडेंट जो है वो खुद कॉन्सेप्ट बनाए और Concept Attainment Model इसी बात को सिखाता है। वो सिखाता है कि कैसे जो है टूल्स और स्कैफोल्डिंग की मदद से रूल्स एंड प्रिंसिपल्स कॉन्सेप्ट के आप खुद अपने बनाएं और उसके बाद उसकी डीप एक्सप्लोरेशन करें और फिर एंगेज हों कॉग्निटिव फंक्शंस में कि एनालिसिस करें, क्रिटिकल थिंकिंग लेके आएँ। और फिर इसीलिए इसे स्टूडेंट लेड मॉडल बोला जाता है जो कि ग्रुप वर्क को भी आगे बढ़ाता है और इसीलिए टीम वर्क कोऑपरेशन को जो है किस तरीके से हम लोगों को यूज़ करना चाहिए अपने बेनिफिट के लिए, ये चीज़ सिखाता है। हालांकि ये चीज़ ये भी बताती है कि भाई लर्नर की जो इनेट नॉलेज है, लर्नर की जो एबिलिटी ऑफ लर्निंग है, आप देखो यही वो पॉइंट्स हैं जो आते हैं क्वेश्चन में, innate knowledge, ability of learner, student led, task cooperation, तो एम्पावर करे कैसे बच्चों को। और इसीलिए जहाँ पे हम ये मानते हैं कि लाइफ लॉन्ग लर्निंग इंसान की होती है, तो हमें ये वैल्यूज़ जो है लोगों के अंदर डालना बड़ा ज़रूरी है कि अगर आपको खुद की ग्रोथ करनी है, अगर आपको लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव देखना है, तो इन सब चीज़ों का ध्यान हमें रखना चाहिए। हालांकि कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, देखिए कोई भी चीज़ अनडिस्प्यूटेड नहीं होती है, हालांकि इसकी स्ट्रेंथ अनडिस्प्यूटेड ज़रूर है, लेकिन इसमें भी कुछ कमियाँ हैं कि कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो कॉम्प्लेक्स इशूज़ होते हैं, तो आप इसके थ्रू नहीं पढ़ सकते, Concept Attainment Model वहाँ काम नहीं करेगा। और सारे के सारे जो लर्निंग के मॉडल्स होते हैं वहाँ हर इन्फॉर्मेशन इस तरीके से नहीं दी जा सकती। कुछ स्टूडेंट्स भी इसको पसंद नहीं करेंगे तो ये भी हो सकता है। और उसके अलावा टाइम लेता है ये मॉडल। जहाँ पे आप Concept Attainment Model के अगर एग्जाम्पल को भी देख रहे हो तो आप देखोगे कि स्टूडेंट कहाँ जा रहा है, फिर उसके बाद वो कैसे एक्सप्लोर कर रहा है, और ऑब्वियसली इस दौरान वो टाइम लेगा। तो एक वेल कंडक्टिव इंडक्टिव क्लासरूम तो जो है वो ऑब्वियसली टाइम लेने को सपोर्ट भी करेगा, लेकिन हर बार उतना टाइम इशू जो है वो नहीं लगाया जा सकता जब फैक्ट्स की बात आती है, जब इन्फॉर्मेशन देने की बात आती है। तो ये उसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी रहते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपके टॉपिक अच्छे से आ गया होगा। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए हमारे Sgr Education, जहाँ पे आपको वीडियो के लिंक, ज़रूरी PDF सब कुछ मिल जाता है। शुक्रिया।